सब्सक्राइब कीजिए फाइन इंवेस्मेंट चनल को और वैल आइकन को दबाईए लिटेस्ट शेयर मार्केट अपडेट्स पाने के लिए आप नए डिमेंट अकाउंट उपन करना चाते हैं तो डिस्क्रिप्टिन में दिवी लिंक से उपन कर सकते हैं जहांपर सो रुपए के कैस बैक के साथ आपको और भी अच्छे आफर मिल जाएंगे आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ IRFC यानि Indian Railway Finance Corporation Company के Quarter 3 के नतीजों के बारे में इस वीडियो को अंतर तक जरूर देखें और आप हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं जहांपर मैं आपको ट्रेडिंग कॉल्स प्रोबाइड क और निव्स अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाती है दोनों का ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अब देखेंस सबसे पहले मैं आपको बदा दो कि यहां पर जोबी वैलियो आपको मिलेगी वह मिलियोंस में मिलेगी इस बात का आपको दिया रखना है च पिछले साल के इसी क्वार्टर ने तीस दिसंबर 2020 के अगर बात करें तो इंकम 49,324 मिलियन के आस पास रही थी यानि यर्ली वेसिस पर भी अगर देखा जाए तो कंपनी के इंकम में जबरदस्त उचाल होता हुआ नजरा है अब देखिए बात करते हैं कंपनी के एक्सपेंस यानि खर्चों की तो देखे प्रिजेंट क्वार्टर में कंपनी के जो एक्सपेंसे है 35,032 मिलियन के आस पास रहे थे यानि की क्वार्टर ली वेसिस पर देखा जाए तो जो एक्सपेंसे है उसमें यहां पर बढोत्री होती है नजरा रही है वहीं आगर पिछले साल के इसी quarter की बात करें तो 28,877 million के आसपास company के expenses रहे थे यानि yearly basis पर भी इनमें जबरदस्त उचाल होता हुआ नज़रा रहा है वहीं अगर बात करें profit की और देखे profit किसी भी company के लिए बहुत ही सदा important होता है और present quarter में अगर profit की बात करें तो 15,949 million के आसपास company का profit रहा वहीं अगर पिछले quarter की बात करें तो 15,014 million के आसपास रहा था यानि कि quarterly basis पर जो profit है उसमें उच्छाल होता हुआ नज़रा रहा है अगर EPS की बात करें यानि earning per share की बात करें तो present quarter में EPS 1.22 है वहीं पिछले quarter में 1.15 के आसपास रहा था यानि कि quarterly basis पर हलकी जी कमी ज़रूर आती हुए नज़रा रही है लेकिन अगर पिछले साल किसी quarter की बात करें तो 0.88 के आसपास था यानि yearly basis पर अगर देखा जाए तो जो EPS है वो काफी बढ़िया तरीके से बढ़ता हुआ नज़रा रहा है यानि कि उबरॉल अगर देखें तो कंपनी की income हो चाए profit हो चाए EPS हो आपको यहाँ पर उचाली देखने को मिल रहा है लेकिन कंपनी का share नहीं उचल रहा है आपको बता दें कि इसका IPO भी कुछ दि लिस्टिंग इसकी देखने को मिली थी निवेशकों को यहाँ पर करारा लॉस हुआ था हलांकि जो निवेशक हैं लिस्टिंग के लिए premium के लिए ही पैसा लगाते है और premium यहाँ पर कुछ भी नहीं मिला था फिर उसके बाद यह जो share है लगातार नीचे जाता हुआ करीब 20 3.5 साल हो चुके हैं मतलब यहाँ पर 1.5 साल हो चुके हैं लेकिन फिर भी यहाँ पर निवेशकों कुछ खास return मिलता हुआ नजर नहीं आए और समय समय पर मैंने आपको बोला भी है कि जब भी 26 रोपे के आसपास यह आपके issue price के आसपास यह share जाता है तो आपको profit book करके द इसे share में रहना ठीक नहीं है कि मार्केट में और भी अच्छे share है जो आपको अच्छा खासा return बिना किसी risk के दे सकते हैं तो आप उनमें निवेश कर सकते हैं इसलिए मेरा इस share से थोड़ा सा भरोसा उठा हुआ है अलागी numbers अच्छे हैं आच्छी तेजी आने की गुंजा इस हो सकती है लेकिन फिर भी देखने वाली बात होगी किस तरीके से ये move करता है आपको ये share कैसा लगता है क्या आपके पास भी इसके share है क्या आप भी इस share में फसे हुए आप हमें comment box में लिखकर जरूर बताएं आज की वीडियो में इतना ही धन्रवाल